बाईयों और बेहनों, मुझे आध है कि पांच वर्ष पहले जब मैं हर्याना में भाजपा सरकार बनाने की बात करता था, तो हमारे सामने जो विरोधी दल खड़े थे, उनके नेता थे, वो मेरे मुझे में उंगली डाल डाल करके पूछ रहे थे, पिछले चुनाओ मैं, कि मोदी जी बताओ, तुम बोड तो मांगने आये हो, लेकिन तुमारा कैप्टन कौन है, ये मुझे पूस्तित है, और तम मेरा जबाब होता था, कि हर्याना के जन्ता के आशिरवाद मिले, तो हर्याना को एक मजबूत सक्षाम कैप्टन भी मिलेगा, और अकेला कैप्टन नहें, मजबूत टीम भी मिलेगी, आज पांच साल बार, कैप्टन भी पूरी बुलंदी के साथ आपके सामने है, और मजबूत टीम भी आपने देखी है, यही टीम है, जिसने विकास के मामले में हर्याना को अग्रमनी रखा है, अवल रखा है, संयोग देखिए, जो तम मुझसे कैप्टन को लेकर सवाल करते थे, वो आज अपनी बिखरी टीम को ही समेटने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं। वो खुद को जितना समेटने की कोशिस कर रहे हैं, उतना ही वो रोज बिखरते चले जा रहे हैं। आप मुझे पताईए, अपने अपने स्वार्थ की वज़े से, अपने अपने अहंकार के कारण, अपने अपने कुन्बे की हिफाजत के लिए और इसी वज़े से बिखरते हुए लोग, क्या हर्याना के विकास के बारे में सोच पाएंगे? हर्याना का भणा कर पाएंगे? हर्याना का विकास कर पाएंगे? कोई संभाव नहाएं इसे? स्वार्थ और ब्रस्चाचार की राजनिती? ये हर्याना की जनता का संसकार नहीं है ये धर्ती तो भारत मा की जाय बोलते हुए हाथ में तिरंगा के लिए जीने मरने का प्रण ले करके चले हुए सीमा पर दुश्मनों के होवश उड़ा देने वाले ये वीरों की धर्ती है बलिदानियों की धर्ती है त्याग और तपस्वियों की धर्ती है और ये धर्ती खेल की दुनिया में चा जाने वाले हमारे वीर बेटे बेटियों की धर्ती है ये इस धर्ती का यहां के लोगों का सयोग और समर्तर है जिनोंने मनोहर लाल जी और उनकी टीम को ताकत दी है आपका यही आशिरवात हमें लोगसभा के चुदाओं के दोरान भी मिला है विशेश तोर पर हमारे युवास साथियों ने किसान और स्रमिक साथियों ने हमारी बहनों ने नई उमीदों और नए सपनों के लिए कमल के निशान पर बटन दबाया साथियों तब मैंने कहा था कि हर्याना ने जो मेरी परवरिश की है हर्याना ने जो समस्कार मुझे में गड़े है उनका मान और समान मैं सरवोच रखूंगा यह मैंने आपको वादा किया नई सरकार बने अभी बहुत समय नहीं बिता है लेकिन आपके सामने रखा हर संकल्प मैं तेजी से पुरा करने का प्रयास कर रहा हूँ कि हुआ है